हल्द्वानी से एक बेहद दुखद खबर सामने आई है। यहाँ पर एक वनकर्मी की बेटी ने मौत को गले लगा लिया। वजह थी गाय की मौत होना, जिसके बाद सदमे में किशोरी ने जान दे दी। दरअसल पूरा मामला कुछ ऐसा है। कैनाल रोड दमुआढूंगा काठगोदाम निवासी केशव दत्त पलड़िया वन विभाग में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी हैं। वह घर में पंद्रह वर्षीय बेटी जया और पत्नी के साथ रहते हैं। केशव के मुताबिक उन्होंने घर में एक गाय पाली थी, जो उनकी बेटी जया के बचपन के समय से ही घर में थी। जया को गाय से बेहद ज्यादा लगाव था और इस बीच बीती सोमवार को गाय की अचानक मौत हो गई। गाय की मौत से वो बुरी तरह से आहत हुई और फूट फूट कर रोती बिलखती रही। उसके बाद उसने खाना भी नहीं खाया। घर वालों ने उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने किसी से भी बात नहीं की और इस बीच वो अचानक से लापता हो गई। सुबह से शाम तक परिवार वाले उसे खोजते रहे, लेकिन उसका कहीं भी पता नहीं चला। शाम ढलने पर जब परिवार वाले घर के पीछे बने बाथरूम में पहुंचे तो उनके होश उड़ गए। वहां पर जया का शव था। आनन फानन में परिजन उसे एक निजी अस्पताल लेकर गए, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। कुछ देर बाद चिकित्सकों की सूचना पर काठगोदाम पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। काठगोदाम थाना अध्यक्ष विमल मिश्रा ने बताया कि घटना के पीछे गाय की मौत से आहत होने की बात सामने आई है। वहीं पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द Public Matter. नमस्कार।
हल्द्वानी से एक बेहद दुखद खबर सामने आई है। यहाँ पर एक वनकर्मी की बेटी ने मौत को गले लगा लिया। वजह थी गाय की मौत होना, जिसके बाद सदमे में किशोरी ने जान दे दी। दरअसल पूरा मामला कुछ ऐसा है। कैनाल रोड दमुआढूंगा काठगोदाम निवासी केशव दत्त पलड़िया वन विभाग में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी हैं। वह घर में पंद्रह वर्षीय बेटी जया और पत्नी के साथ रहते हैं। केशव के मुताबिक उन्होंने घर में एक गाय पाली थी, जो उनकी बेटी जया के बचपन के समय से ही घर में थी। जया को गाय से बेहद ज्यादा लगाव था और इस बीच बीती सोमवार को गाय की अचानक मौत हो गई। गाय की मौत से वो बुरी तरह से आहत हुई और फूट फूट कर रोती बिलखती रही। उसके बाद उसने खाना भी नहीं खाया। घर वालों ने उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने किसी से भी बात नहीं की और इस बीच वो अचानक से लापता हो गई। सुबह से शाम तक परिवार वाले उसे खोजते रहे, लेकिन उसका कहीं भी पता नहीं चला। शाम ढलने पर जब परिवार वाले घर के पीछे बने बाथरूम में पहुंचे तो उनके होश उड़ गए। वहां पर जया का शव था। आनन फानन में परिजन उसे एक निजी अस्पताल लेकर गए, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। कुछ देर बाद चिकित्सकों की सूचना पर काठगोदाम पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। काठगोदाम थाना अध्यक्ष विमल मिश्रा ने बताया कि घटना के पीछे गाय की मौत से आहत होने की बात सामने आई है।
वहीं पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द Public Matter. नमस्कार।